हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल रोजगार विथ anmol में। दोस्तों, इस चैनल पर आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट की ट्रिक मिलेगी जो आपकी परीक्षा को आसान करने में मदद करेगी। साथियों, आज हम लोग ट्रिक की पहली क्लास कर रहे हैं। इस क्लास में हम लोग हिस्ट्री के बौद्ध धर्म से संबंधित दो ट्रिक्स को आज हम लोग हल करेंगे। और मैं ये हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूँ, अगर आप लोगों ने पूरी क्लास को अंत तक देख लिया तो ये ट्रिक्स आप लोगों को क्लास में ही याद हो जाएंगी। तो साथियों, आज की ट्रिक्स को हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की पहली ट्रिक है बौद्ध के जीवन से संबंधित प्रतीक का। तो इसकी जो ट्रिक है, कमल सांड का जन्म कराए, कमल सांड का जन्म कराए, घर से घोड़ा भागा जाए, पीपल ज्ञान का बोध कराए, मृत्यु तो स्तूप कहाए। तो साथियों, कमल सांड का जन्म कराए तो मतलब कमल व सांड जो है बौद्ध धर्म में जन्म के, बौद्ध जी के जन्म के प्रतीक है। कमल और सांड जो है बौद्ध जन्म धर्म में बौद्ध जी के जन्म के प्रतीक है। और घर से घोड़ा भागा जाए तो भागने का अर्थ क्या है? भागने का यहाँ पे अर्थ होगा गृह त्याग करना या घर को छोड़ देना। तो घोड़ा भागा जाए तो घोड़ा जो है वो गृह त्याग का प्रतीक है, गृह त्याग का प्रतीक है, प्रतीक है। और पीपल ज्ञान का बोध कराए तो पीपल जो है वो पीपल या बोध जो वृक्ष होता है, ज्ञान का बोध कराए तो उनके ज्ञान का प्रतीक है, ज्ञान का प्रतीक है। और आखिरी लाइन है मृत्यु तो स्तूप कहाए, तो जो स्तूप है वो उनके मृत्यु का प्रतीक है, तो उनके मृत्यु का प्रतीक है। तो साथियों, आप लोगों को ये ट्रिक याद हुई कि नहीं, कमेंट करके आप लोग बताइएगा। एक बार मैं दोबारा समझा रहा हूँ। कमल सांड का जन्म कराए मतलब कमल व सांड जो है बौद्ध धर्म में उनके जन्म के प्रतीक है बौद्ध जी के। घर से घोड़ा भागा जाए तो जो घोड़ा है वो गृह त्याग का प्रतीक है, मतलब भागने का यहाँ पे अर्थ होगा गृह त्याग करना। पीपल ज्ञान का बोध कराए, जो पीपल पेड़ है वो ज्ञान का प्रतीक है बौद्ध जी की। और मृत्यु तो स्तूप का है, तो स्तूप जो है उनके मृत्यु का प्रतीक है। साथियों, ये ट्रिक आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगली ट्रिक आप लोगों को मैं कराता हूं। दूसरी ट्रिक है साथियों, प्रमुख बौद्ध संगीतियां कहाँ कहाँ हुई थी। तो इसकी जो ट्रिक है, राजा महाराजा आजा, राजा महाराजा आजा, वैश्या सबका काल है, वैश्या सबका काल है, पटाओ मत आशिक, पटाओ मत आशिक कुंवर जी कंगाल है। तो फिर से सुनिएगा ट्रिक को, राजा महाराजा आजा, वैश्या सबका काल है, पटाओ मत आशिक कुंवर जी कंगाल है। साथियों, इसमें जो पहली लाइन है, दूसरी लाइन है, तीसरी लाइन है और चौथी लाइन है, इन सभी को आप लोग ध्यान में रखिएगा जैसे मैं करा रहा हूं ट्रिक में। प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। तो राजा से यहाँ पे अर्थ हो जाएगा, राजा से हो जाएगा राजगृह। स्थान जो था प्रथम बौद्ध संगीत का वो था राजगृह, राजगृह।
प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन यहाँ हुआ था, राजा से राजगृह हो जाएगा। और इसके जो अध्यक्ष थे, अध्यक्ष थे वो महाराज से हो जाएगा महाकश्यप जी, महाकश्यप जी, कश्यप जी थे साथियों। और किसके शासनकाल में हुई थी अगर आप लोगों से परीक्षा में पूछा जाएगा तो आजा, आजा से हो जाएगा अजात शत्रु, अजात, अजात शत्रु, अजात शत्रु, अजात शत्रु के शासनकाल में हुई थी साथियों, इसको आप लोग याद रखिएगा। अब दूसरी लाइन क्या है, वैश्या सबका काल है। तो द्वितीय बौद्ध संगीत तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, हुई थी तो वैश्या से हो जाएगा। द्वितीय बौद्ध संगीत का जो आयोजन हुआ था, स्थान था जो, वो था वैशाली, वैश्या से हो जाएगा वैशाली, वैशाली, वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। और इसके जो अध्यक्ष थे वो साबा कामी थे, तो सबका से हो जाएगा साबा कामी, साबा कामी इसके अध्यक्ष थे। और द्वितीय बौद्ध संगीत जो का किसके शासनकाल में हुआ था, तो काल से हो जाएगा काला शोक, काला शोक के शासनकाल में, शोक के शासनकाल में द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। अब तीसरी लाइन जो है उसको आप लोग पढ़िएगा, पटाओ मत आशिक। तो तृतीय बौद्ध संगीत दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुआ था, तो पटाओ से हो जाएगा पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र में इसका आयोजन हुआ था तृतीय बौद्ध संगीत का, तो पाटलिपुत्र, पटाओ से हो जाएगा पाटलिपुत्र, पुत्र, पाटलिपुत्र। और इसके जो अध्यक्ष थे तो मात, मात से हो जाएगा मोगलीपुत्र तिस्त्र, मोगलीपुत्र तिस्स जी इसके अध्यक्ष थे, तो मोगलीपुत्र, मोगलीपुत्र तिस्स जी इसके अध्यक्ष थे, तिस्स, तिस्स जी इसके अध्यक्ष थे। और साथियों आशिक मतलब किसके शासनकाल में हुआ था, तो आशिक से हो जाएगा अशोक, अशोक जी के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। अब चौथी लाइन है कुंवर जी कंगाल हैं, तो कुंवर जी कंगाल से अर्थ हो जाएगा चतुर्थी बौद्ध संगीत पहली ईसा पूर्व ईस्वी में हुआ था, तो कुंवर से हो जाएगा जहां इसका जो स्थान है वो कुंडलवन। तो चौथी बौद्ध संग, बौद्ध संगीत का आयोजन का स्थान था कुंडलवन, कुंडलवन इसका स्थान था, कुंवर से कुंडलवन हो जाएगा। और जी से तो वासुमित्र जी इसके अध्यक्ष थे, जी से हो जाएगा वासुमित्र, वासुमित्र जी इसके अध्यक्ष थे, जी से ये हो जाएगा। और किसके शासनकाल में हुई हुई थी? तो कंगाल, कंगाल से हो जाएगा कनिष्क, कनिष्क के शासनकाल में इसका आयोजन हुआ था। साथियों, आप लोगों को ये ट्रिक नहीं समझ में आई होगी तो मैं दोबारा समझाई दे रहा हूं। राजा महाराजा आजा, पहली लाइन है जो, तो प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन पहली लाइन के थ्रू करेंगे हम लोग, अरेंज करेंगे। तो प्रथम बौद्ध संगीत चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। तो राजा, इसका जो स्थान होगा राजा से राजगृह, राजगृह में इसका आयोजन हुआ था। और महाराज, इसके जो अध्यक्ष थे वो महाकश्यप जी थे। और आजा किसके शासनकाल में हुई थी प्रथम बौद्ध संगीत? तो आजा से हो जाएगा अजातशत्रु के शासनकाल में। अब दूसरी लाइन है सबका वैश्या सबका काल है, तो द्वितीय बौद्ध संगीत तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। तो वैश्या से हो जाएगा, स्थान क्या था इसका? तो वैशाली था, वैश्या से वैशाली जहाँ पे इसका आयोजन हुआ था द्वितीय बौद्ध संगीत का। और सबका, सबका से हो जाएगा सबाकामी, साबाकामी जी इसके अध्यक्ष थे। और किसके शासनकाल में हुए थे, हुआ था? तो काल, काल से हो जाएगा कालाशोक के शासनकाल में द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। और अब तीसरी लाइन है पटाओ मत आशिक, तो तृतीय बौद्ध संगीत दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुआ था। तो स्थान क्या था? पटाओ, पटाओ से हो जाएगा पाटलिपुत्र। और अध्यक्ष कौन था? मत, मत से हो जाएगा मोगलीपुत्र तिस्य इसके अध्यक्ष थे। और आशिक से हो जाएगा कालाशोक, आशिक से हो जाएगा अशोक, अशोक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। अब चतुर्थी लाइन जो है उसको आप लोग ध्यान में रखिएगा, कुंवर जी कंगाल है। तो चतुर्थी बौद्ध संगीत का आयोजन पहली सब ईस्वी में हुआ था। और कुंवर, कुंवर से हो जाएगा इसका जो स्थान था कुंडलवन, कुंवर से कुंडलवन, जी से हो जाएगा वासुमित्र जी इसके जो अध्यक्ष थे। कंगाल, कंगाल से हो जाएगा कनिष्क, कनिष्क के, के शासनकाल में चौथी बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था।